अपका स्वाव रहता है हमारे चैनल अभी पर टैक पिस्टल में आज की सुधियों केरने वाले कमेंट्स पहले क्या करते हैं अपने यहां पर स्ट्रीज यहां पर एक हैडिंग मना रहीं ग्राइग है एक हैडिंग है फिस्ट है यहां हो घ्राइग को मैंने कहां कर दिया है यहां पर दे दिया बैग्राउंड कोलर अग्रीव ब्राउजर करूं तब देखो इसको कहा है बैक्ग्राउंड कलर मिल चुक है तो मैं नहीं क्या लिखना है यहां पर इसको कमेंट में लिखना है तो कैसे लिए होगे आपने बैक्ग्ड्राउंड क्लर दियुक में लिखना है तो बाद क्लोश कैसे को रोगे यासी टाउड्राउंड कर दो यह क्या है अब हमारा कमेंड को कि बैक्ग्राउंड के लिखना हुआ है अगर मैं अभी इस को एक्लिक को अपने ब्राउजर को तो अभी नहीं दिखेगा और अपने बैग्राउंड कलर के तो यह थे हमारे चैसे के अंदर कमेंट अब भी अगर मैं क्या करूं इसकी अभी लगाओ एक्टरनल फाइल जाहां है क्ली यहांपर क्या कर हूँ एक को लिख लिंक दिने वाले थे हम इस्तेक availability के अंदर के पहलेजुकर द्रिंयुकर इस्का थेका में ग GORDON के यहां है कमेंट से इसस को वोग यह CSS की फाइल है तो इसको डॉट सेव करेंगे और इस कमेंट वाली फाइल में क्या करणी उसका लिंक दे रही है तो इसका क्या नहीं है कमेंट css.cs इस पाइक को मैंने क्या गया लिंक कर दिया अब उसी h1 को कर रही है यहां पर कॉल करूंगे डरेक्ट विदाउट स्टाइल तो यहां पर मालना मैंस को क्या कर रही है बैकड्राउं कोलर दे रही हूं ग्रीन यलो और इसको कर रही हूं बॉडर भी दे रही हूं यहां पर सिसको करूंगे अब कर दे रही है करने की बाद आगर मैं इसको यहां पर राट क्लिक और ऑपन इन बाउग दे रही हूं चौहां बॉरर मूर्ड बेक्राउंड नला चिंहां खाग है तो अगर मैं सका बैक्राउंड कलर को कमेंट सुर्चा है तो यहां पे background color के लिए करोगे, comment करोगे, कैसे करते है, comment, slash, start इसके बाद इसको सारी का सारा content slack पोचुका है, तो कहां तक लगाना है, यहां तक, तो यहां back, sorry, green yellow के बाद इसको खतम करना है, तो start, फिर से तो अभी अगर मैं इसको क्या करूँ, right click और opening browser करूँ, तो इसका background color ही में भूजाएगा, only इसके पास क्या मिलेगा, और border, चीखे, तो जो इस सब का shortcut है, आमाद में क्या करूँ, इसको यहां पे कह देती हू, font size देती है, font size देती है, 20 pixel, और इसको मैं क्या कर दी हूँ, अभ 50 कर रहे हैं, और अभी अगर मैं सब करूँ, यहां पे refresh करूँ, इसको ज्यादा बड़ा साइज हुआ है, अभी मैं करती हूँ, इसके border वाले को comment करती, तो क्या करोगे, इसका shortcut क्या है कि आप क्या करोगे, इस वाले इतने part को select करोगे, control slash click कर तो अपने आप उसको automatic border में ज इसको भी बता दिया है, inline में कैसे बताना है, sorry, internal files में और external CSS कैसे comment को हमने लगाना है, इनी files के, तो यह थे हमारा आज का topic, अगर आपको हमारे यह वीडियो अच्छी लगियों तो इसको border share,